उत्तर प्रदेश के बहराइच में दुर्गा प्रतिमा विसर्जन जुलूस के दौरान हुआ बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है सुमवार को एक बार फिर से हिंसा भड़क गई फाइरिंग में मारे गए युवक रामगोपाल मिश्र की शव यात्रा में शामिल लोगों ने कई गाडियों और दुकानों में आग लगा दी ग्रामीन लाठी डंडो के साथ सडकों पर उतर आए विरोध प्रदर्शन हिंसक होने पर पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़े और लाठी चार्च किया डीम मोनिका रानी ने कहा हम स्थिती को नियंतरित करने की कोशिश कर रहे हैं अखिलेश ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि सबसे पहले अपील है कि जो जो पक्ष उसमें है सभी कानून विवस्था बनी रहे इस दिशा में काम करें जो घटना हुई वो दोख़द है अखिलेश ने कहा कि मुख्य मंतरी को न्याय करना चाहिए बहरायश को लेकर के सबसे पहले तो मेरी अपील होगी कि जो जो पक्ष उसमें है सभी लोग कानून विवस्था बनी रहे उसी दिशा में काम करें जो घटना हुई है वो दोख़द है और किस कारण हुई है प्रसासन, साशन और हमारे प्रेस के साथी आप सब जानते हैं सरकार को न्याय करना चाहिए एक चौकीन चार्ज या वहाँ पर मौके पे कोई और छोटा अदिकारी हड़ जाए उससे कानूवस्था नहीं समलेगी जिस समय ये प्रसाशन निकलने का काम शुरू हुआ कम से कम प्रसासन को इस बात का ध्यान रखना चीए था कि जो प्रसाशन निकल ला है उसका रूट क्या है रूट पे पूरी सुरक्षा है के नहीं है पर्याब पुलिस है के नहीं है और उसके साथ साथ उन लावडी स्पीकर्स पे क्या बजाये जा रहा है अगर ये बात मैं कहूँ तो हो सकता है सरकार कुछ और बात कहे लेकिन कम से कम प्रसाशन को ये ध्यान रखना चीए था कि आखिरकार क्या बजा रहे है क्या किसी को अपमानित कर रहे है तो ये पूरी जिम्यदारी साथन की थी सरकार की थी सासन की चूक की वज़े से इतनी बड़ी घटना हुई केवल बहराईच में नहीं इसी तरह सदियों पुराना कई सो वर्स पुराना मेला लगता है बनारस राम नगर में परियाप पुलिस नहोने की वज़े से परियाप बेरिकेटिंग नहोने की वज़े से पर यह आप सुरश्चा के इंदजाम न करने के वज़े से बहुत से लोगों को अपमानेत होना पड़ा और लाठी चली बहुत से लोगों को चोट आई है इधर आप उत्तपदेश में देख रहे होगे कि भारती जंता पार्टी के लोग मनमानी कर रहे हैं लखीमपुर में किस नहीं देखा कि बिधाई के जहाबड मारा गया और फिर क्या कारवाई हुई क्या कारवाई हुई सोचिया अगर वो F.I.I. लिखाना चाहते हैं तो F.I.I. नहीं दर्ज होगी क्या एड्मिर्सासन को सो मोटो लेकर के ने F.I. दर्ज करनी चीए थी और वहां के जेलादिकारी को फ़ी पहली बार थोड़ी है देख रहे है तमाशा इससे पहले है उन्होंने ने तमाशा ढ़ए गा जब प्रोचे चीने घा उससे पहले bी समाजवादुयों पर इन्होंने लाटी चला ये समाजवादियों को अब्मानिद कौया समयादी पार्डी को अलग तरीके से नजर से देखते हैं तो क्या हुआ के जिला देखा यह तमाशा नहीं देख रहे थे अब तो उन्हीं के बिधाय को तमाशा पढ़ गया अब तो और देखें तमाशा और बहरायच या और जगे जो घटना हो रही है उसकी जिम्मिदा अगर कोई है तो साशन है प्रसाशन है और इनकी बोट की राजनीत है जिसकी वज़े से यह जानबुच करके करा रहे हैं कभी किसी के खिलाफ स्टेटमेंट दिलवा देना कभी टीवी चेनलों पर जगड़ा करा देना यह इनकी सोची समझी चाल है मैं जनता से अपील करूँगा कि भारते जनता पार्टी की चाल समझे यह नफरत या जगड़ा कराके ही समाज को बांट करके अपने राध्यतिक लाब लेना चाहते हैं